उत्तर प्रदेश के कानपुर में आठ पुलिसकर्मी शहीद हो गए हैं। दरअसल ये पुलिस वाले एक हिस्ट्री शीटर को पकड़ने गए तो बदमाशों ने उन्हें घेर कर गोलियाँ बरसा दी। इस गोलीबारी में एक क्षेत्राधिकारी यानी कि डिप्टी एसपी समेत आठ पुलिसकर्मी शहीद हुए हैं और सात पुलिसकर्मी घायल हुए हैं। दरअसल कानपुर देहात के शिवली थाना इलाके में पुलिस ने बिकरू गाँव में दबिश दी थी। पुलिस यहाँ हिस्ट्री शीटर Vikas Dubey को पकड़ने गई थी। दबिश के दौरान बदमाशों ने पुलिस को घेर कर Firing कर दी, जिसमें आठ पुलिस वाले शहीद हो गए। Vikas Dubey वही अपराधी है जिसने 2001 में राजनाथ सिंह सरकार में मंत्री का दर्जा पाए संतोष शुक्ला की थाने में घुसकर हत्या की थी। Vikas Dubey पर और भी कई मामले दर्ज हैं। उत्तर प्रदेश के सभी राजनीतिक दलों के ऊपर हिस्ट्री शीटर Vikas Dubey की पकड़ है। साल 2002 में मायावती के मुख्यमंत्री रहते हुए Vikas Dubey ने कई जमीनों पर अवैध कब्जे किए थे। विकास खुद नगर पंचायत का चुनाव भी एक बार जीत चुका है। 2000 के आसपास अनेक लोगों की निर्मम हत्या में Vikas Dubey का नाम सामने आया था और पुलिस ने उस पर कार्रवाई भी की थी। साल 2000 में कानपुर के शिवली थाना क्षेत्र में स्थित ताराचंद इंटर कॉलेज के सहायक प्रबंधक सिद्धेश्वर पांडे की हत्या में भी विकास का नाम आया था। इसके अलावा कानपुर में शिवली थाना क्षेत्र में ही साल 2000 में रामबाबू यादव की हत्या के मामले में Vikas Dubey पर जेल के भीतर रहकर साजिश रचने का आरोप है। यही नहीं, Vikas Dubey इतना आदतन अपराधी है कि उसने अपने चचेरे भाई पर भी जानलेवा हमला किया था। हिस्ट्री शीटर Vikas Dubey पर साल 2004 में हुई केबल व्यवसायी दिनेश दुबे की हत्या करने का भी आरोप है, जिसमें पुलिस को उसकी तलाश थी। बताया जा रहा है कि बिल्होरा के सीओ देवेंद्र मिश्र, शिवराजपुर के एसओ महेश यादव तो सब इंस्पेक्टर और चार सिपाही शहीद हो गए। इसके अलावा सात पुलिसकर्मी घायल हुए हैं, जिनमें कई की हालत गंभीर है। पुलिस हत्या के प्रयास के केस में शातिर Vikas Dubey को अरेस्ट करने गई थी। विकास के खिलाफ 60 केस दर्ज हैं। उत्तर प्रदेश के डीजीपी एचसी अवस्थी ने कहा कि Vikas Dubey के खिलाफ कुछ दिन पहले हत्या के प्रयास का केस दर्ज किया गया था। पुलिस Vikas Dubey को गिरफ्तार करने गई थी। जैसे ही फोर्स गांव के बाहर पहुंची तो वहां जेसीबी लगा दी गई। इस वजह से फोर्स की गाड़ी गांव के अंदर नहीं जा सकी। डीजीपी अवस्थी ने बताया कि गाड़ी अंदर न जाने के कारण पुलिसकर्मी गांव के बाहर ही उतरे, तभी पहले से घात लगाए बदमाशों ने Firing शुरू कर दी। पुलिस की ओर से भी जवाबी Firing की गई, लेकिन बदमाश ऊंचाई पर थे। इस वजह से पुलिसकर्मियों को गोलियां लगी और आठ पुलिसकर्मी शहीद हो गए। Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.